Kya Ssequal में होगा ओजी किरदारों का कैमियो? कौनसे reasons ये बताते हैं कि Part 2 है ज़रूरी? हेलो फ्रेंड्स, मैं श्रुति और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा चैनल बॉलीग्रैड स्टूडियोज। जब नए और पुराने किरदारों का होगा मिलन, तब रिक्रिएट होगा 90s का दौर। khalnayak 2 की कहानी तैयार है और अब khalnayak के रोल के लिए tiger shroff भी तैयार है। कहा जा रहा है कि इस फिल्म की कहानी पहले पार्ट से कंटिन्यू होगी। जैसा कि हमने khalnayak की एंडिंग में देखा था कि khalnayak उर्फ बल्लू ने खुद को पकड़वा लिया था और उसे जेल हो गई थी। उसने गंगा यानी माधुरी दीक्षित को बचाने के लिए खुद को पकड़वा लिया था। अब Part 2 में पहले तो आएगा 20 सालों का लीप और कहानी की शुरुआत यंग khalnayak यानी कि टाइगर से ही होगी, लेकिन कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे पार्ट 1 के ओरिजिनल किरदारों की एंट्री होती जाएगी, जिसमें सबसे पहले तो रियल khalnayak यानी कि Sanjay Dutt उनका आना तय है, जो अपनी सजा काट कर वापस लौटेगा और उसे पता चलेगा कि उसका एक बेटा भी है। उसके बाद गंगा यानी कि माधुरी दीक्षित का किरदार भी होगा, जो सीनियर पुलिस ऑफिसर के रोल में होंगी, और आगे जाकर हमें गंगा और यंग khalnayak के रिश्ते के बारे में पता चलेगा। लेकिन जैकी श्रॉफ के किरदार के आने की उम्मीद कम है। पॉसिबल है कि इंस्पेक्टर राम की मौत हो चुकी हो। साथ ही हम ये भी जानते हैं कि khalnayak गंगा से प्यार करता था, लेकिन गंगा एक अंडरकवर एजेंट थी और इंस्पेक्टर राम की पत्नी भी थी, लेकिन कहीं ना कहीं गंगा को khalnayak की गुड साइड देखकर उससे लगाव हो गया था। इसीलिए इन दोनों की अनकही लव स्टोरी हमें khalnayak 2 में नजर आने वाली है, जो एक सरप्राइजिंग एलिमेंट की तरह होगा, क्योंकि Sanjay Dutt और माधुरी दीक्षित अपने जमाने के हॉट कपल्स रहे थे और इन दोनों को फिर से एक साथ देखना काफी दिलचस्प होने वाला है, जो एक रीयूनियन की तरह होगा। जब कुछ वक्त पहले khalnayak 2 फिल्म के बारे में खबर आई थी, तब कई लोगों का ये कहना था कि इस फिल्म का Part 2 क्यों जरूरी है। तो सबसे पहली वजह तो ये है कि फिल्म की कहानी अभी अधूरी है। हमने लास्ट में khalnayak को जेल जाते हुए देखा था, लेकिन वो सुधर गया या उसकी आगे की कहानी क्या होगी ये अभी देखना बाकी है। दूसरी वजह है गंगा का किरदार, जो khalnayak से जुड़ गई थी, और क्या वो राम यानी जैकी श्रॉफ को इस बारे में बताएगी या उनकी कहानी क्या मोड़ लेगी, ये जानना भी बाकी है। उसके बाद तीसरी वजह है खुद Sanjay Dutt, क्योंकि khalnayak फिल्म उनके लिए कई मामलों में इंपॉर्टेंट थी। साथ ही khalnayak उनका एक आइकॉनिक विलन वाला किरदार है, इसीलिए इस किरदार को रिक्रिएट करना तो बनता है। और हमारी आखिरी वजह है इस फिल्म की कहानी, जिसमें क्राइम, एक्शन, थ्रिल के साथ रोमांस भी था और फिल्म के डायलॉग्स भी आइकॉनिक थे। और आजकल ऐसी फिल्में कहाँ बनती हैं, इसीलिए इस फिल्म का Part 2 बॉलीवुड की नैया को पार लगाने के लिए ज़रूरी है। तो आपका इस पर क्या कहना है हमें बताइए कमेंट सेक्शन में, और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी कि श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।